कोड़ा शेहर में आज एक साल पहले में जुनदी में बस जूप जाने से मारे गए 24 लोगों को केंडल मार्च निकाल कर शेहर वास्यों ने श्रधांजली दी श्रधांजली कारिक्रम में शेहर के विबिन संगतनों समाज की लोग शामल हुए अब तक 24 लोगों को याद करते वे दो मनिट का मौन रख कर श्रधांजली दी गए साथ ये मृतक लोगों की चित्रों पर पश्रधांजली अर्पित की गई श्रधांजली वा केंडल मार्च का ये कारिक्रम चावनी चोपाटी चोराय पर आयोजित किया गया कोंगरस नीता अमेद धारिवाल जिसमें कूटा उत्तर नगणिगम की महापोर मंजुमेरा कोंगरस नीता पंकजमेता और शिवकाद दधवाना मोचूद रहे इसी लीला खेली के हमारे परिवार में इतने जनों की एक साथ भगवान ने उठाले अपा कि अपको चैसे इसे हमत देंगे यह जो हाथसा हुआ था इसको हम भुला नहीं पाएगे नहीं परिवार इसको भूल पाएगा आज हमने उनकी आत्मा की शान्ती के लिए एक रिष्णनना अंगली दी है और उस परिवार की कमी कोई पूरी नहीं कर सकता हमें बहुत ही दुख है इस बात का और इसमें जो एक मेरे साथ तो हमेशा महिला कॉंग्रेस में थी मैं उसके साथ साथ घोमती थी सादना auarma उनके पिता की मुझे हम सब को बहुत ही दुख है और आज हम सब इखटे हुए हैं एक साल पूरा हुआ है बर्सी है हम लोग सब उनको नमन करने के लिए एकत्रित हुए हैं और भगवान से प्रात्ना करते हैं कि उनको अपने शिरी चंडों के अंदर जगे दे और परिवार वालों को इस अ